पशु समाज एक आवश्यक विषय वाणीपीडिया से विनियमित मानव सभ्यता धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को बढ़ावा देती है। मानव समाज में धर्म का होना आवश्यक है। धर्म के बिना मानव समाज केवल पशु समाज है। आर्थिक विकास और इंद्रिय संतुष्टि धार्मिक सिद्धांतों पर आधारित होनी चाहिए। जब धर्म, आर्थिक विकास और इंद्रिय संतुष्टि को समायोजित किया जाता है तो इस भौतिक जन्म, मृत्यु, बुढ़ापे और बीमारी से मुक्ति सुनिश्चित होती है। हालांकि कली के वर्तमान युग में धर्म और मुक्ति का कोई सवाल ही नहीं है। लोगों ने केवल आर्थिक विकास और इंद्रिय तृप्ति में ही रुचि ली है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वेनिकोट्स एनिमल सोसाइटी श्रेणी में देखा गया है। उनकी शिक्षाओं का एक परिचय निम्नलिखित आठ उदाहरणों में दिया गया है। srila prabhupada की शिक्षाओं से उदाहरण मानव सभ्यता की एक प्रणाली जो वर्ण और आश्रम को बढ़ावा नहीं देती, वह एक परिष्कृत पशु समाज के अलावा और कुछ नहीं है। अकेले रह रहे किसी पुरुष या महिला द्वारा यौन जीवन में लिप्त होना मानव समाज में कभी भी स्वीकार्य नहीं है। मनुष्य को ब्रह्मचारी जीवन के सिद्धांतों का सख्ती से पालन करना चाहिए या आध्यात्मिक गुरुवार की अनुमति से विवाह करना चाहिए। अवैध यौन संबंध के साथ एकल जीवन पशु जीवन है, क्योंकि जानवरों के पास विवाह जैसी कोई संस्था नहीं है। कृष्ण ग्रंथ अध्याय अस्सी। ईश्वर चैतन्य हुए बिना मानव समाज मात्र पशु समाज है, क्योंकि जानवर ईश्वर के प्रति जागरूक नहीं हो सकते। फिर भी आप जानवरों, बिल्लियों और कुत्तों के बीच प्रचार करते रहें, यह संभव नहीं है, क्योंकि ईश्वर क्या है यह समझने के लिए उनके पास दिमाग ही नहीं है। तो मानव समाज में यदि कोई ब्राह्मण नहीं है जो ईश्वर के बारे में सिखा सके, जो व्यक्तियों को ईश्वर चेतना तक बढ़ा सके, तो यह पशु समाज भी है। bhagavad gita व्याख्यान आठ अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर, न्यूयॉर्क। क्योंकि आप कृष्ण भावनामृत नहीं है, आप इस तरह से भेदभाव कर रहे हैं कि मानव समाज को सुरक्षा दी जानी चाहिए, पशु समाज का वध किया जाना चाहिए। क्या यह बहुत अच्छा है? क्या वे अच्छी चेतना है? जैसे ईसाई लोग कहते हैं कि जानवरों में आत्मा नहीं होती क्योंकि वे मांस खाना चाहते हैं। मसीह कहते हैं तू हत्या नहीं करेगा। वे अलग अलग तरीके से व्याख्या करते हैं। तो आप अपनी खुद की मानसिक मनगढ़ंत कहानी बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको सही इंसान बनना है तो आपको अधिकारियों से दिशा निर्देश लेना होगा। bhagavad gita व्याख्यान नौ दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर, अहमदाबाद। ब्रह्मा गर्भोदकशायी विष्णु की नाभि से उगने वाले कमल पर प्रकट होते हैं और उस कमल के तने के भीतर कई ग्रह प्रणालियां हैं। तब ब्रह्मा संपूर्ण मानव समाज, पशु समाज सब कुछ बनाते हैं। क्षीरोदकशायी विष्णु ब्रह्मांड के भीतर क्षीर सागर पर स्थित हैं, जिसके वे नियंत्रक और पालक हैं। इस प्रकार ब्रह्मा सृष्टिकर्ता हैं, विष्णु पालना करता है, और जब विनाश का समय आएगा तो शिव सब कुछ समाप्त कर देंगे। चैतन्य चरितामृत परिचय। धर्म मानव समाज का विशेष कार्य है और यह मानव समाज और पशु समाज के बीच अंतर करता है। पशु समाज में कोई चर्च, मस्जिद या धार्मिक व्यवस्था नहीं है।
संसार के सभी भागों में, चाहे मानव समाज कितना ही दलित क्यों ना हो, धर्म की कोई ना कोई व्यवस्था अवश्य है। यहाँ तक कि जंगलों में रहने वाले आदिवासी आदिवासियों में भी धर्म की व्यवस्था है। जब कोई धार्मिक व्यवस्था विकसित होकर ईश्वर प्रेम में बदल जाती है तो वह सफल होती है। निर्देश का अमृत, पाठ चार, धर्म मानव समाज के लिए है। पशु समाज को धर्म से कोई लेना देना नहीं है, न उन्हें पता है कि धर्म क्या है, यह शरीर क्या है, आत्मा क्या है। यह उनका व्यवसाय नहीं है। धर्म मानव समाज का व्यवसाय है। इसलिए किसी भी मानव समाज में एक प्रकार का धर्म, मजहब होता है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह ईसाई धर्म है या हिंदू धर्म या बुधवार धर्म या मुहम्मद धर्म, कुछ प्रकार की धार्मिक प्रवृत्तियां हैं, क्योंकि इस प्रवृत्ति, धर्म, धार्मिकता के बिना वे मनुष्य नहीं है, पशु है, क्योंकि पशु को धर्म की कोई समझ नहीं होती। श्रीमद् भागवत व्याख्यान, 5 सितंबर 1972, नया वृंदावन। ये यूरोपीय और अमेरिकी और अन्य देश भी कृष्ण को हिंदू भगवान के रूप में स्वीकार नहीं कर रहे हैं। बेशक शब्दकोश में ऐसा लिखा है, कृष्ण एक हिंदू भगवान का नाम है, लेकिन दुनिया वाले मान रहे हैं कि वो भगवान है। शून्य ईश्वर का एक नाम। कोई भी हिंदू भगवान या मुस्लिम भगवान या ईसाई भगवान नहीं हो सकता। ईश्वर सबके लिए है, मानव समाज के लिए है, मानव समाज से कम पशु समाज के लिए है। जीवन की चौरासी लाख प्रजातियां हैं और उनमें से सभी को कृष्ण की संतानें, पुत्र माना जाता है। bhagavad gita व्याख्यान, 28 मार्च 1971, बम्बई। मानव समाज किसी भी अन्य पशु समाज के समान है, लेकिन मनुष्य को पशु स्तर से ऊपर उठाने के लिए कृष्ण चेतना के व्यवस्थित विकास के लिए भगवान द्वारा उपर्युक्त विभाजन बनाए गए हैं। किसी व्यक्ति विशेष की कार्य के प्रति प्रवृत्ति उसके द्वारा अर्जित भौतिक प्रकृति के गुणों से निर्धारित होती है। इस पुस्तक के 18वें अध्याय में भौतिक प्रकृति के विभिन्न गुणों के अनुसार जीवन के ऐसे लक्षणों का वर्णन किया गया है। bhagavad gita 4.13।